समस्त परिजन सेना के बहदुर जवानों और मेरे प्रिय देश वाश्यू आज लद्दा की ये महान धर्ती कारगिल विजे के पचीस वर्ष पूरे होने की साक्षी बन रही है कारगिल विजे दिवस हमें बताता है कि राष्ट के लिए दिये गए बलिदान अमर होते है दीन महिने वर्ष सदिया गुजरते हमें बताता है कि राष्ट के लिए दिये गए बलिदान अमर होते है दीन महिने वर्ष सदिया गुजरते है सदिया भी गुजरती है मौसम भी बदलते है लेकिन रास्ट की रख्षा के लिए अपनी जान की बाजी लगाने वालों के नाम अमीट रहते हैं ये देश हमारी सेना के पराक्रमी महा नायकों का सदा सर्वदा रणी है ये देश उनके प्रती कृतग्य है साथियों मेरा स्वभाग्य है कि कारगिल यूत के समय मैं सामान्य देश्वाशी के रूप में अपने सहनिकों के बीच था आज जब मैं फिर करगिल की धर्ती पर हूँ तो स्वाभाविक है वो स्मृतियां मेरे मन में ताजा हो गई है मुझे आद है किस तरह हमारी सेना उने इतनी उचाई पर इतने कठीन युद्ध आपरेशन को अंजाम दिया था मैं देश को विजय दिलाने वाले ऐसे सभी शुर्विरों को आदर पुर्वक परणाम करता हूं मैं इन सहीतों को नमन करता हूं जिनोंने कारगील में मात्र भूमी की रक्षा के लिए अपना सर्वोच बलिदान दिया साथियों कारगील में हमने केवल युद्ध नहीं जिता था हमने सत्य, सैयम और सामर्थ का अध्भूत परिचय दिया था आप जानते हैं भारत उस समय शांती के लिए प्रयास कर रहा है बदले में पाकिस्तान ने फिर एक बार अपना और विश्वासी चहरा दिखाया लेकिन सत्य के सामने असत्य वर आतन की हार हुई साथियों पाकिस्तान ने अतीत में जितने भी दुश्व प्रयास किये उसे मुह की खानी पड़ी है लेकिन पाकिस्तान ने अपने इतिहास से कुछ नहीं सिखा है वो आतंगबात के सहारे प्रोक्षिवार के सहारे अपने आपको प्रासंगीक बनाए रखने का प्रयास कर रहा है लेकिन आज जब मैं उस जगह से बोल रहा हूँ जहां आतंग के आखाओं को मेरी आवाज सीधे सुनाई पड़ रही है मैं आतंगबात के इन सरपरस्तों को कहना चाहता हूँ कि उनके नापाग मन सुभे कभी काम्याब नहीं होंगे आतंगबात को हमारे जवाज पूरी ताकत से कुछलेंगे दुश्मन को मुहतोर जवाब दिया जाएगा साथियों लगदाखो या फिर जम्मु किश्वीर विकास के सामने आ रही हर चुनोती को भारत परास्त करेंगे तो द्रास से आप सीधे प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी को सुन रहे थे जहां करगिल विजय दिवस पर उन्होंने सैनेकों को याद भी किया रुकते हैं छोट उसे ब्रेक के लिए देट रहे न्यूज एरीन वाजस्था तो पराकरम के वो पच्चिस साल आज देश फिर से याद कर रहा है सीधे आपको लेकर चुलते हैं लद्दा के द्रास में जहांपी अर्मोदी समुश्था पर मौसम में देश से कनेक्टेड रहेगा ये टनल लद्दा के विकास और बहतर भविश्य के लिए नई संभावनाओं का नया रास्ता खुलेगी हम सभी को पता है कि कठोर मौसम की वज़़ से लद्दा के लोगों को कितनी मुश्टिले आती है शिंकुंदला टनल के बनने से ये मुश्टिले भी कम होगी मैं लद्दा के मेरे भाई बहनों को इस टनल का काम सुरू होने के लिए विशेस बढ़ाई देता हूँ साथियों लद्दा के लोगों का हीद हमेशा हमारी प्रांटफिक दा रहा है मुझे आद है कोरोना के समय में करगिल छेत्र के हमारे कई लोग इरान में फस गए थे उन्हें बापस लाने के लिए मैंने ब्यक्तिगत स्थर पर काफी प्रयास की इरान से लाकर उन्हें जेसल मेर में ठहराया गया था और जब स्वास्त की दृष्टी से पूरी तरह संतोज जनग रिपोर्ट मिले उसके बार उन सब को उनकी घर तक यहां पहुँचाया था हमें संतोज है कि हम अने को जिन्दगियों को बचा पाए यहां के लोगों की सुविदाएं बड़े इज अफ लिविंग बड़े इसके लिए भारत सरकार निरंतर प्रयास कर रही है बिते पांच वरसों में हमने लग्दाग के बजेट को ग्यारा सो करोड से बढ़ा कर छे हजार करोड के कर दिया है यानि करीब करीब छे गुना की वृद्धी यह पैसा आज लग्दाग के लोगों के विकास में यहां सुविदाएं बढ़ाने में काम आ रहा है आप देखिए सडक बिजली पानी सिक्षा पावर सप्प्लाई रोजगार लग्दाग में हर दिसा में द्रश्य भी बदल रहा है परी द्रश्य भी बदल रहा है पहली बार यहां होलिस्टीक पानिंग के साथ काम हो रहा है जल जीवन मिशन की वज़े से अब लग्दाग के नप्पे प्रतिशत से जादा गरों में पाइप से पीने का पानी पहुंच रहा है लग्दाग के युवाओं को क्वालिटी हायर एजुकेशन मिले इसके लिए यहां सिंदू सेंट्रल युनिवर्सिटी का निर्माण हो रहा है पूरे लग्दाग शेत्र को 4G नेट्वर्क से जोडने का काम भी चल रहा है 13 किलोमिटर लंबी जोजिला टरनेल का काम भी जारी है इसके वजन बनने से नेशनल हाइवे नंबर बन पर भी आल वेजर कनेक्टिविटी हो जाएगी साथियों हमने देश के सिमावर्तिक छेत्रों में विकास के असाधारन लक्षत्ताई किये है चैलिंजिंग टास्क को अपने हाथों में लिया है बॉर्डर रोड और्डिनाइजेशन बियारों ने ऐसे लक्षों को पुरा करने के लिए अभुत पुर्व गती से काम किया है बियारों ने पिछले तीन साल में हैं तीन सो तीस से जादा इंफ्रास्टर प्रोजेक्ट पूरे किये हैं इसमें लद्दाग के विकास कारियों से लेकर पुर्वत्तर में सेला टरनल जैसे प्रोजेक्ट भी शामी है मुश्किल ट्रेरेंस में विकास की एक गती नए भारत की छमता और दिशा दोनों दिखाते हैं साथियों आज की वैश्वीक परिस्थितियां पहले से अलग है इसलिए हमारी सेनाओं को हत्यारों और उपकरोनों के साथ साथ कारिय शैली और व्यवस्ताओं में भी आधुनिक होना चाहिए इसलिए देश दसकों से डिफेंस सेक्टर में बड़े रिफार्म्स की जरुत मैसुस करता रहा था सेना स्वयम वर्सों से इसकी मांग कर रही थी लेकिन दुर्भाग्य से पहले इसे उतना महत्वन नहीं दिया गया बीते दस वर्सों में हमने डिफेंस रिफार्म्स को रक्षाप छेत्र की पहली प्राध्फिक्ता बनाया है इन रिफार्म्स के कारां आज हमारी सेनाएं जादा सक्षम हुई है आत्मन निर्भर हो रही है आज डिफेंस प्रकॉर्मेंट बैंक बड़ी हिस्सेदारी भारतिय डिफेंस इंडिस्ट्री को दी जा रही है डिफेंस में रिशर्ट एंड डेवलोप्मेंट बजेट का भी पचीस प्रतिशर्ट प्रावेट सेक्टर के लिए रिजर्व किया गया है ऐसे ही प्रयासों का परणाम है कि भारत का डिफेंस प्रोडक्शन अब सवा लाग करोड रुपिय से जादा हो चुका है कभी भारत की जीन थी हत्यार मंगाने वाले देश के रुपे भी थी अब भारत एक्षपोर्टर के तौर पर अपनी पहचान बना रहा है मुझे खुसी है कि हमारी सेनाओं ने पाँच हजार से जादा हत्यारो और यह सेन्य उपकरोणों के लीस बना कर यह तैय किया है कभी यह पाँच हजार आइटम्स बार से नहीं मंगवाए जाएंगे मैं इसके लिए सेना नेत्रुत्वा को बदाई देता हूँ साथियों डिपेंज सेक्टर में रिफॉर्म्स के लिए भी भारत की आम फोर्सिट की सराना करना चाहता हूँ हमारी सेनाओं ने बीते वर्षों में कई सांसिक निरने लिए है सेना द्वारा किये गए जरूरी रिफॉर्म्स का ही उदारण अगनी पस्किम भी है दसों को तक संसत से लेकर अनेक कमिटी तक में सेनाओं को युवा बनाने पर चर्चाए होती रही है भारत के सैनिकों की आउसत आयू एवरेज एज ग्लोबल एवरेज से ज़्यादा होना यह हम सबकी चिंता बढ़ाता रहा है इसलिए ये विशाए बरसों तक अनेक कमिटीों में भी उठा लेकिन देश की सुरक्सा से जुड़ी इस चुनवती के समाधान की पहले इच्छाशक्ती नहीं दिखाई गई शाइक कुछ लोगों की मान सिकता ही यसी थी कि सेना मतलब नेताओं को सलाम करना परेड करना हमारे लिए सेना मतलब एक सो चालीस करोड देश वाच्चों की आस्ता हमारे लिए सेना मतलब एक सो चालीस करोड देश वाच्चों की शान्ती की गारंटी हमारे लिए सेना मतलब देश की सिमाओं को सुरक्षा की गारंटी अगनी पत योजना के जरिये देश ने इस महत्वपुन सप्रे को एड्रेस किया अगनी पत का लक्ष सेनाओं को युवा बनाना है अगनी पत का लक्ष सेनाओं को युद्ध के लिए निरंतर योग्य बढ़ाय रखना है दुर्भाग जिसे राष्टिय सुरक्षा से जुड़े इतने संवेदंसिल विशे को कुछ लोगों ने राजनीती का विशे बना दिया है कुछ लोग सेना के इस रिफार्म पर भी अपने ब्यक्तियत स्वार्थ में जुड़की राजनीती कर रहे है ये बहीं लोग है जिन्होंने सेनाओं में हजारों करोड के गोटा ले करके हमारी सेनाओं को कमजोर किया ये बहीं लोग है जो चाहते थे कि एरफोर्स को कभी आदुनीक फाइटर जेट ना मिल पाए ये बहीं लोग है जिन्होंने तेजर फाइटर प्लेइन को भी डिब्बे में बंद करने की तैयरी कर ली थी साथियों सच्चा ये है कि अगनीपत योजना से देश की ताकत बड़ेगी और देश का सामर्थमन युवा भी मात्रु भूमी के सेवा के लिए आगे आएगा प्राइवेट सेक्टर और पैलामेट्री फोर्सित में भी अगनी विरों को प्रास्पिक्ता देने की गोच्छनाएं की है मतहरानू कुछ लोगों की समझ को क्या हुआ है उनकी सोच को क्या हो चुका है ऐसा भृम भला रहे हैं कि सरकार पेंशन के पैसे बचाने के लिए ये योजना लेकर आई है मैं जड़ा ऐसे लोगों की सोच सिर्फ शर्मा आती है लेकिन मैं ऐसे लोगों से पूछना चाहता हूँ जड़ा कोई मुझे बताए आज मोधी के शासनकान में जो भरती होगा कि आज ही उसको पैंशन देना आए गया उसको पैंशन देने की नौबत 30 साल के बाद आएगी और तब तो मोधी 105 साल का होगा और तम न भी मोधी की सरकार होगी क्या मोधी जब 105 साल का होगा 30 सांट में के बाद जो पैंशन बचेगा उस ते लिए मोधी ऐसा राजनीती है जो आज गाली खाएगा क्या तर्ग दे रहे हैं लेकिन साथियों मेरे लिए दल नहीं बेसर वो परी है और साथियों मैं आज गर्व से कहना चाहता हूं सेना और द्वारा लिए गए इस पैसरे का हमने सम्मान किया है और जैसा मैंने पहले कहा हम राजनीती के लिए नहीं राश्ट्र नीती के लिए काम करते है हमारे लिए राश्ट की सुरक्सा सर्वो परी है हमारे लिए एक सो चालीस करोड की शान्ती ये सबसे पहले है साथियों जो लोग देश के युवाओं को गुम्रा कर रहे है उनका इतिहास साथ्ची है कि उन्हें सैनीकों की कोई परवा नहीं है ये वही लोग है जिनोंने एक मामुली रकम पांचो करोड रुपे दिखा दिखा कर वन रेंग वन पैंशन पर जूट बोला था पांचो करोड ये हमारी सरकार है जिसने वन रेंग वन पैंशन लागू किया पुर्वा सैनीकों को सवा लाग करोड रुपे से जादा दिये गए अब कहां पांचो करोड कहां सवा लाग करोड इतना जूट और देश के जमानों के आँख में धूल जोकने का पाप ये वही लोग हैं जिन्नोंने आजहादी के साथ दसक बाद भी सेना की मांग होने के बावजुद भी देश के वीर सैनीकों के परिवारों की मांग होने के बाद भी हमारे सहीदों के लिए बार मेमोरियल नहीं बनाया टालते गए कमीटिया मनाते गए नक्से दिखाते गए ये बही लोग हैं जिन्नोंने सीमा पर तैनात हमारे जमानों को परियाप्त बुलेट प्रूप जैगेट्स भी नहीं दी थी और साथ्यों ये बही लोग है जो करगील विजय दिवस को भी नजर अंदाज करते रहें ये तो देश की कोटी कोटी जनता के आशिरबाद है कि मुझे तीसरी बार सरकार बनाने का मोका मिला और इसलिए आज ये अव महत्पून एतिहासी घटना का हम पुन्य समरण कर पा रहे हैं बरना अगर वही आजाते तो इस युद्ध बिजय की इस तवारिक को याद नहीं करते साथियों कारगील की बिजय ये किसी सरकार की बिजय नहीं थी कारगील की बिजय ये किसी दल का बिजय नहीं था ये विजय देश की थी ये विजय देश की विरास्थ है ये देश के घर्व और शाविमान का पर्व है मैं एक बाद फिर एक सो चानिस करोर देश वाश्यों की तरफ से मेरे वीर जमानों को स्रच्धापुर्वग नमन करता हूँ सबी देश वाश्यों को पुना एक बार कारगिल विजय के पचीस वर्ष की शुपकामनाई देता हूँ मेरे साथ बोले भारत माता की ये भारत माता की जाएं मेरे उन वीर शहीदों के लिए हैं मेरे वीर भारत मा के वीर सपतों के लिए हैं भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवार उस पर भी सीधे करगिल बॉर्ड मेमोरियल से आप्रधान मंत्री नेरिंद्र मूदी को सुन रहे थे जहां करगिल विजय दिवस पर उन्होंने सैनिकों को याद किया उन्हें श्रधान जली अर्पित की और साथ ही किस तरह से हम अपने बॉर्डर को मजबूत कर रहे हैं सेना के जवानों को किस तरह से और जदा तक्नीकी से हम जोडते हुए आगे बढ़ रहे हैं और यह तज्वीरे भी आपको दिखा रहा है फिलाल संबोधन के पहले कि जहां पर स्रधान जली अर्पित की थी सैनिकों को और रुकते हैं आज शोटे से ब्रेक के रिए देख तो एई न्यूस हीटीन वादस्तान